इस टॉपिक के अंदर हम चेक करेंगे के आटोकैड इस तरह के हम प्रीवेस्टी लिंक टॉपिक के साथ मूव कर रहे हैं हमने प्री राकुजेट्स भी देखे इस लेक्चर के अंदर हमने जो मेन मैन्यू देखा था जो हमने स्टार्ट में सैटिंग की थी ocksåीक हमने जब सैटिंस की यह उडिज ऐसक को मैन्यू इसकर यह उसको बहुत गुक्त करेंगे किन के क्या क्या चो सकते हैं वह कई के कर सकते हैं तो में हमारे टॉपिक यह आप वैल फिमिल्गिड हो जाए और यह एक्शली हम इन सारे टॉपिक्स के अंदर यह हो फाउंडेशन बिल्ट कर रहें अभी हम डिरेक्ट डिर्थड्र कमांड पर वहां से हम में कोई आबचेक्ट करना लेकिन फिरहल हम फाउंडेशन बिल्डिंग के उपर वर्क कर रहें कि हमारे कोई भी कंपोनेंट कोई भी चीज ड्रा करने से पहले हमारे बेसिक जो सारी चीजें हैं वह आल्रेडी हम हमारी बैटर अंडर स्टार्डिंग हो जाए तो वह हमारे लिए आगे आनवर्ड काम करना सान होगा तो आएए बढ़ते हैं आटो कैट की तरह और नौट करत और सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना चाहिए और चीज में किसी और राइंग में रहा करके नोट कर लोग या अब अरिया calculation की तरफ जाएंगे गर आप किसी और ड्राइंग में कोई अब्जेक्ट यहां से कॉपी कर प्ले के जाना चाह रहे हैं तो आप क्लिक करेंगे अन दिस न्यू जैसी आप न्यू ड्राइंग पर उपक्लिक करते हैं तो यह आपके पास आपको ऑप्शन क्या क्या दे रहे हैं हम इसको डबल क्लिक करते हैं तो मारे पास एक नई ड्राइंग ओपन होगे यह दिस वन मैथर मारे पास एक और मैथट भी है यह जाए सारे सॉफ्ट्रेर में आप इसको यूज कर सकते हैं अब किसी और सॉफ्ट्र में भी जब वर्ट कर रहे होते हैं अगर आप कंट्रोल और आपने इसको साइमिल्टेनियसली प्रेस करना है इकठा कंट्रॉल के बटन पर भी आपका हाथ होगा और जब आप एन पर प्रेस करेंगे यह अगर आप करें यह आपके पास कंट्रॉल एंड तो से मैनर में आप इससे भी एक नई ड्राइंग को ओपन कर सकते हैं वाप कि अगर कोई भी फाइल आपके पास मौजूद है अगर आप उसको ओपन करना चारहें स्पोज यह अगर देखें तो यह मेरे पास जो है वो डेस्क्टॉप के ओपर ड्राइंग वन भी मौजूद है इसकंदर पी ऑब्जेक्ट भी ड्रा है तो एक ड्राइंग यह और ही आ यह फाइल को जो आपने अपने पास रखी हुई है अपके सिस्टम में पढ़ी है आप उसको ओपन कर सकते हैं आप्पटी इस बहुत आपकर से बार्ण करने के बाद आपने ड्राइंग को सभ करना अंगर आप से नहीं करेंगे और आपकी ड्राइंग जो है को सेव कर लेते हैं और अगर आप यह हम सेव की बटन यह हमारे पास आल्रेडी जो है वो जब भी आप आटोकैड के अंदर वर्ग करते हैं तो यह आटोकैड जो खुद फाइल को नाम देता है वो ड्राइंग 1234 से मैनर में अगर आप कभी एक्सल में काम करेंगे तो वहां व करें अगर इसको अपनी ट्राइब के अंदर सेव करें आपकी लॉकल डिस्क दो मुझूद है आप सिस्टम के अंदर वह यहां से आप एकसेस कर सकते हैं और आप इसको अब किसी और प्लेस कर सकते हैं बट प्रफरेबली C या D ड्राइव जो आपकी मौजूद है उसके कबाई लिए गर नाम कर लेता हूं और इस फोलडर का कर लेता हूं और इस मेन्यू मेन्यू के अंदर हम इसको नाम हमने मेन्यू रखा और यह आप अगर नोट करें करसर जा मेरा मूव कर रहा है तो यह वो सैटिंग्स हैं जो हमने थोड़ी दिर पहले का लिए और अब यह आपको बता रहा है कि यह आपका फाइल है टूथाउजन और टूथाउजन स्टेप जो आपने सेटिंग्स जो ने पहले किए हैं उसके बाद फाइल को आप सेव कर लाएं क्योंकि हम इसके अंदर कुछ काम करने भी जा रहे हैं फाइल सेव करने के बाद अगर फाइल इक अंदर आप फॉर्दर प्ले करें तो एक्सपोर्ट की ऑप्शन भी मुझू करेंगे तो एक नई टैप हमारे सामनी ओपन है और यह हमारे पास यह है वो एक्सपोर्ट की वर्यन मुझूद है कि के अंदर हम इस AutoCAD की फाइल जाकेijaर को चाके खुद बोपन कर सकते हैं तो यह اور इसी तरह के अंदर यह हमारे पास एक्सपूर्ट है फिल यह हम को नहीं कर रहे हम आंवर्ड इसी लेक्टचर के अंदर जिसकोफरों करेंगे फाइल के अंदर अगें फरदर हमारे पास आप्शन है प्लाट प्रिव्यू है या पॉब्लिश है ड्राइंग सैटिंग्स है और इसके साथ लास्ट में यह हमारे पास रीसेंट ड्राइंग्स यहां पर भी आपको नजर आएंगी अगर आप बॉटम में जाएंगे यहां से आपको ड्राइंग नजर आते हैं जिस तरह हमारे पास अभी ड्राइंग वन है और मेन मेनी है जो अभी हमने एक नई वाइल सेज की है यह हमारा एक फाइल का मैनी है जिसके अदर मेनली सेव सेव एज निव शीट और एक्सपोर्ट की हमने क्विकली ऑप्शन देखें इसक और यहां यहां अगर करने के लिए या हम आडिट के अंदर जाकि आपने कट जाक्त की कि यहां से खायब हो जाएगा डूसरी मारे पस्शाट की है कंट्रॉल X अगर आप इसी object को जो है यह सामने मारे पास एक object है और इसको आपने इसको आपने इसको पर कहीं भी कर सरक क्लिक किया और यह वापकर सेलेक्शन एक्षिन जब भी आप object पे क्लिक करते हैं कैड के अंदर सेलेक्शन का जो सिंबल है वो यह अगर आप नोट करें तो आपके पास यह लाइन भी कुछ भी हो चुकिए और इसके तीन पॉइंट भी हैं तो यहां के अगर आप कंट्रॉल और एक्स अगीन सामिल्टेनियस ली प्रस करें आप नोट करेंगे यह object हो डिक्षा तोब कापि कि कमांड सेलेक्ट करके फिराकफ़ोद काने यर्भक कर्ने के बात क यहां से कापीड क्रिक करते हैं एगन से में चारहे हैं हमने हमने वह उब्जचक्ड क्या और आन परेस किया अब हम इसको और कर सकते हैं लिए भी ऑगें हम एड़े में जाके हमारे पास स्क्रीन पर चीज कोड़ करने की तो कपी के लिए हमारे ये भी परेलल आपने सेमेटीट इनिए प्रसकरने हैं ctrl c and ctrl v अब अगर आप वी प्रसकरेंगे करेंगे आपके पास option दियरा है कि आप इस औवज्यक्ट को पीस्ट भी कर सकते हैं तो यह आप जाएं से edit view के अंदर copy and paste का है तो इस topic के अंदर हमने नोट किया है कि main menu के अंदर जब हम आटो क्याड open करते हैं तो file में जाकर हम क्या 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 कर सकते हैं और edit के अंदर जाकर हमने cut copy उसका manual method भी देखा कि यहां से कैसे कर सकते हैं और हमने उसका shot keys जो हमने use की हैं उसकी मदद से भी हम इसको cut copy कर सकते हैं